मंत्री केदार कश्यप के कांग्रेस पर लगाए गए गंभीर आरोपों पर कांग्रेस प्रवक्ता राधिका खेरा ने पलटवार करते हुए उन्हें च्यवनप्राश खाने की सलाह दी है। उन्होंने कहा कि केदार कश्यप अपनी पार्टी का इतिहास और वर्तमान दोनों भूल रहे हैं। वो भूल रहे हैं कि राष्ट्रवाद की आड़ में बीजेपी देशी विदेशी गतिविधियों में संलिप्त रही है। कांग्रेस प्रवक्ता राधिका खेरा ने वीडियो संदेश के ज़रिए ये भी कहा, केदार कश्यप को याद दिला दूँ, बीजेपी ने 1999 में मसूद अजहर को छोड़ने का काम करने इनकी पार्टी ने किया था आगे, जिसे आगे जाकर इतना बड़ा आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद बनाया, जिसने मुंबई अटैक किया। वे ये भी भूल रहे हैं कि इनके IT cell के सदस्य ध्रुव सक्सेना के साथ 11 लोग और पकड़े गए जो आईएसआई के लिए काम कर रहे थे।
भारतीय जनता पार्टी के मंत्री केदार कश्यप को च्यवनप्राश खाने की सख्त जरूरत है। वो अपने पार्टी का इतिहास और वर्तमान दोनों भूल रहे हैं। वो भूल रहे हैं किस तरीके से राष्ट्रवाद की आड़ में देश विरोधी गतिविधियों से भारतीय जनता पार्टी संलिप्त है। मैं उनको याद दिला दूँ, 1999 में सबसे पहले मंसूर अजहर को छोड़ने का काम इनकी पार्टी ने किया, जिसने आगे जाके इतना बड़ा टेरर आउटफिट बनाया जो जिम्मेदार है मुंबई अटैक्स तक का, जैश ए मोहम्मद। वो ये भी भूल रहे हैं कि ध्रुव सक्सेना जो इनके IT cell के मेंबर, इसके साथ 11 लोग और पकड़े गए जो आईएसआई के लिए स्पाई का काम कर रहे थे, जो हमारी देश की एटीएस ने पकड़े। वो ये भी भूल रहे हैं कि 2017 में इनके असम का एक बड़ा नेता जिसका नाम है निरंजन होजाई, उसको लाइफ इंप्रिजनमेंट दी गई एनआईए कोर्ट द्वारा, क्योंकि उसने हजार करोड़ से ज्यादा रुपए टेरर आउटफिट्स को फंड करने के लिए इस्तेमाल किए। वो ये भी भूल रहे हैं कि दो सौ, तीन सौ किलो आरडीएक्स हमारे देश में जो आया पुलवामा अटैक के समय में, उसके ऊपर आज तक कोई इंक्वायरी नहीं करी गई और बीजेपी इसके ऊपर शांत हो गई है। वो ये भी भूल रही है कि उन्हीं की पार्टी और उन्हीं के गृह मंत्री अमित शाह साहब ने आईएसआई को खुद हमारे देश में बुलाया और पठानकोट एयरबेस का जायजा लेने को कहा और कहा देखिए, आके समझिए कि आप और कितना आतंक यहां फैला सकते हैं। वो ये भी भूल रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में जो दो मोस्ट वांटेड टेररिस्ट थे उसमें से एक इनके पार्टी का IT cell का प्रभारी था, माइनॉरिटी IT cell का, और उसका नाम है तालिब हुसैन, और वो खैर सिर्फ डेढ़ साल पहले पकड़ा गया और वो अमरनाथ यात्रा पे भी प्लान कर रहा था अटैक। लगातार बार बार जो लोग आए हैं वो या तो भारतीय जनता पार्टी के मेंबर हैं या उनके बड़े नेता हैं जो टेरर आउटफिट्स को सपोर्ट कर रहे हैं, फंड कर रहे हैं, उनके लिए स्पाई का काम कर रहे हैं। और ये छोड़िए, एक तो मोस्ट वांटेड टेररिस्ट खुद निकला। तो भारतीय जनता पार्टी के मंत्री केदार कश्यप को च्यवनप्राश अच्छे से खाना चाहिए और ये याद रखना चाहिए कि कांग्रेस पार्टी वो पार्टी है जिनके नेताओं ने अपनी जान इस देश के लिए दे दी। कांग्रेस पार्टी के बड़े-बड़े नेता हों या छोटे-छोटे कार्यकर्ता इस देश के लिए शहीद हुए हैं, चाहे वो इंदिरा गांधी जी हो या राजीव गांधी जी हो या chattisgarh के छोटे-छोटे कार्यकर्ता और बड़े-बड़े नेता जो, जो, जो शहीद हो गए नक्सल हमले में, जो देश का सबसे बड़ा नक्सल हमला में से एक था। कांग्रेस पार्टी तो शहीदों की पार्टी है।